मध्य तालिम, निर्गुन संत, कभी डास के दोहों में, काया योग, रहस्य वाद, जीव वाद, निर्गुन वाद, एवन परम्तत्रूप, राम, आधी अनेक से धानतों की छलक मिलती है, मूलतह कभीर अध्वयत बेदानती है, कभीर का ब्रह्म मात्र निर्गुन नहीं है, निर्गुन होते हुए भी, कभीर, दया, करुना, प्रेम और भावना के पुंज है, संत कभीर की साधना में ज्ञान औ हों, आधंबर, बाहरी दिखावा, इन सभी चीजों के कत्तर विरोधी कभीर दाशी रहे, उन्होंने समाज के उन सभी आधंबरी पंथों और संपरदायों पर चोट किया है, जो बाहरी दिखावा के पक्षिथार है, दिखावा का मतलब समझ नहीं हो, दिखावा, जो हम है वैसा दिखने की कोशिश करना, वहीं दिखावा है, आधंबर उसी को कहते हैं, बाल, मुडा लेने से कोई संत नहीं हो जाता, वस्त दंगा लेने से कोई फ़कीर नहीं हो जाता, डाधी रख लेने से कोई साधू नहीं हो जाता, करीर रासी इसको आधंबर मानते रहे, हम स् दूसरों के कमियों को तुरूतियों को देखते फिटते हैं। अपने घर को अपने आचरन को नहीं सुधारते पर दूसरों से यही आशा रखते हैं। हम अपनी कमियों को नहीं आखते अपनी छित्रों को नहीं देखते लेकिन दूसरे के छित्रों को बड़ा करने में मश्बूल रहते हैं अपने अवगोनों को देखना तो दूर सुनना तक पसंद नहीं करते हैं वहीं दूसरों के गुणों को भी आप गुणों में परिवर्थित करने के लिए लगे रहते हैं, कुछक्र रस्ते रहते हैं कभीर दास जी इन सभी आदम्बरों के विरोगी थे उनका कहना था कि तुम जैसे हो वैसे ही दिखो अपने आपको जूठई स्रिंगार में मतलाओ, बनाओ स्रिंगार यह आदम्बर है महान संत कभी, कभीर दास जी का जन्व संबत 1456 के जेश्थमास के सुकल पक्षे फुर्णिना के दिन हुआ था उनके जन्व और मिट्टिन किती विवादि थे दाम्बन फुल में जन्म लिये कभीर दास जी का पालन कोशन मुसलिन परिवार में जुलाहा परिवार में हुआ यही कारण है कि कभीर दास में दोनों संस्कारों का मिश्वन है एक बार फरिष्टितियों से उब कर कभीरदास जी बैरागी हो गए और वन वन भटकते रहे पर जब उन्हें वेकस्त वन में भी प्रतित हुए तो घर रहकर ही उन्होंने वास्तविक विरत्त जीवन अपना लिया और वही जीवन व्यतित करने लगे वे शरीर से ही नहीं मन स सच्चे मन के पुजारी थे संद्कभीरदास जी अपने संपूर्ण जीवन में अपने को कभी किसी धर्म या किसी पंठ से नहीं जोड़ा कभीर सच्चे साधक और संच्चे संद्ध योगी थे आज के वर्तमांतरी प्रेक्षि में जब आज संपूर्ण समाज जाति धर्म रंग भेद वर्न भेद में बट्र नजर आ रहा है समझ रही हो जाति भेद हमारा जाति क्या है हम उसी जाति को हम चाहेंगे यही होता है जाति धर्म हम जिस धर्म को मानते हैं हम उसी धर्म के लोगों से प्यार करें दूसरे के धर्म को छोटा समझें यह हलत बात है इस धर को वो भुखत ही खराब मानते थे हैं कि कभीरदास जी की भावना कभीरदास जी की विचार भारा अत्यंती आज की परिक्रेक्षि में उप्योगी सिध्य हो रही है कभीर ने आदंबर युक्त जीवन पर कताक्ष करते हुए निनलिकित पंक्तियों को उध्रित किया है और सु स्वेर्ज कभीरदास ज्यान को ही सच्छा रत्न मानते हैं ज्यान्गूropi सादून से ही नहाने की बात करते हें मत इस शरीर को मत शहाब आंते हैं माया खंक मानते हुए संट कभीडयास कि देहे है जुनद्या करना थो आईजिया मैं लिच में गरिया जन्म जनम के मैं लिच में गरिया विशैताग रखी आई इन धोए पिया बात न पूछे इन धोए पिया बात न पूछे पलंग सब्थ गिदाई वे चुमैया काहे ना धो आई चुमैया काहे ना धो आई वे चुमैया काहे ना धो आई ज्यान रखनशा मुन लखवाया ज्यान रखनशा मुन लखवाया राम नाम तरियाई मन तू विखा तू छाण दब हुरिया विशै दाग छुपी जाई लेश परिया कहते हैं कि बहुत कुछ तुम्हारा बीच चुका है आप तो सब लोग बालापन पीते यू आपन पीते आपन पीते पिरधा पन मियराई कहते कबीरे चाल पल पीते पान हल जम पुर्ण जाई ले चुन दिया कहे ना थो आई चुन दिया कहे ना थो आई ले चुन दिया पालापन बीते दुआपन बीते विर्थापन नियराई हम बच्चे थे वहां समय बीत गया हम यूवप थे वहां समय ही बीत गया अब हम प्रिद्धु हुए अब तो चेतो और अभी भी भुवान के नाम को लेने के लिए तया हो जाओ तो आईए कबीरदास के कुछ सीख भरे दोहे जो ग्यान रूपी धरिया है में हम सभी मिलकर दुख्यां लगाए आनंग ले और अपने जीवन में इसे करतात भी करें